से ना रुके हम, मर्जी से चले हम, बादल सा गरजे हम, सावन सा बरसे हम, सूरज सा चमके हम, स्कूल चले हम, स्कूल चले हम।
गुड मॉर्निंग क्लास सिक्स के बच्चों। तो हम पढ़ रहे हैं अनमोल भेंट पाठ। तो जहाँ तक हमने पहले पढ़ा है वहाँ से आगे आज हम पढ़ते हैं। वर्षा ऋतु थी, कई दिनों से मूसलाधार वर्षा हो रही थी। तो अर्थ ये हुआ कि बारिश बारिश का मौसम था और कई दिनों से तेज़ या ज़ोर की बारिश हो रही थी। वर्षा का अर्थ क्या होता है? बारिश। ईश्वर ईश्वर करते हुए बादल छटे, संध्या का समय था। तो वो बोल रहा है कि संध्या यानी शाम का टाइम था। बच्चे ने बाहर जाने का आग्रह किया और बच्चे ने क्या किया कि बाहर जाने की उससे रिक्वेस्ट की। रामचरण उसे गाड़ी में बैठाकर बाहर ले गया। खेतों में खूब पानी भरा था। बच्चे ने फूलों का गुच्छा देखकर जिद की। रामचरण ने उसे बहलाना चाहा, किंतु वह न माना। विवश रामचरण, विवश का अर्थ क्या होता है कि बेबस होकर रामचरण बच्चे का मन रखने के लिए घुटनों तक पानी में उतर गया और फूल तोड़ने लगा। कई स्थानों पर उसके पांव कीचड़ में बुरी तरह धंस गए। बच्चा तनिक देर गाड़ी में बैठा रहा, फिर उसका ध्यान लहराती हुई नदी की ओर गया। वो चुपके से गाड़ी से उतरा, पास की एक लकड़ी पकड़ी थी, वह उसने उठा ली और भयानक नदी के तट पर पहुंचकर उसकी लहरों से खेलने लगा। यानी कि जब वो नौकर मतलब कि खेतों में फूल तोड़ रहा था तो तब तक वो बच्चा क्या था कि नदी के लहरों के साथ जाकर खेलने लगा। नदी के शोर में ऐसा मालूम होता था कि नदी की चंचल और सुंदर जलपरियां बच्चे को अपने साथ खेलने के लिए बुला रही थी। तो ऐसा वहाँ पे फील हो रहा था कि जो नदी की जलपरियां हैं वो बच्चे को अपने साथ खेलने के लिए बुला रही थी। रामचरण फूल लेकर वापस आया तो देखा कि गाड़ी खाली है। इसने उधर उधर देखा, उसके पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई। मतलब कि वो काफ़ी डर गया। वो पागलों की भांति चारों ओर दौड़ने लगा और वो इतना डरा हुआ था कि पागलों का जैसा वो क्या इधर उधर दौड़ रहा था, वो बच्चे को ढूंढ रहा था। वे बार बार बच्चे का नाम लेकर पुकारता, किंतु उत्तर में बालक की मधुर ध्वनि ना आती। तो क्या था कि वो बार बार बच्चे को नाम से पुकारता, लेकिन बच्चा कहीं से भी जवाब नहीं देता था।
चारों ओर अंधेरा छा गया। बच्चे की माता को चिंता होने लगी। उसने चारों ओर आदमी दौड़ाए। कुछ व्यक्ति लालटेन लिए हुए नदी के किनारे खोज करते हुए पहुँचे। तो अब क्या था कि बच्चे की माँ को भी उसकी फिक्र होने लगी तो उसने आदमी भेजे और लालटेन लेकर रात को वो लोग नदी के किनारे बच्चे को ढूँढने लगे। रामचरण उन्हें देखकर उनके पैरों पर गिर पड़ा। उन्होंने उससे प्रश्न करने आरंभ किए, किंतु वह हर प्रश्न के उत्तर में यही कहता रहा, मुझे कुछ नहीं मालूम। तो वो जो लोग बच्चे को ढूँढने आए थे, वो रामचरण से सवाल पे सवाल पूछने लगे, लेकिन रामचरण हर एक सवाल का सिर्फ़ एक ही जवाब देता था कि मुझे नहीं मालूम, यानी कि मुझे कुछ पता नहीं है कि वो बच्चा कहाँ गया है।
आज हम यहाँ तक ही पढ़ेंगे तो आपने भी ये पढ़ना है और होमवर्क भी करना है।
तो आज हम यहाँ तक ही पढ़ेंगे तो आपने भी ये अच्छे से पढ़ना है और यही आपने होमवर्क भी करना है।